ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Vrat Tyohar Totke। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ जानकारियां शेयर कर रही हूं षटतिला एकादशी के बारे में। षटतिला एकादशी साल 2021 में किस तिथि को पड़ रही है, तारीख को लेकर थोड़ा संशय है क्योंकि दो दिनों में एकादशी तिथि पड़ रही है, 7 को फरवरी को या फिर 8 फरवरी को। तो किस दिन हम व्रत रखेंगे, व्रत का शुभ मुहूर्त क्या होगा, पारण हमें किस समय करना चाहिए, षटतिला एकादशी का क्या महत्व है, इस दिन हमें क्या वो दान कर्म हैं जो जरूर करने चाहिए और इस दिन क्या वो एक अचूक उपाय है जो हमें अपने समस्त पापों के नाश के लिए जरूर करना चाहिए। तो ये संपूर्ण जानकारियां दोस्तों इस एक वीडियो में आपको मिलने जा रही है, तो वीडियो अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, साल में 24 और अधिक मास लगने पर 26 एकादशी व्रत आते हैं और ऐसा माना जाता है कि सभी व्रतों में श्रेष्ठतम व्रत है एकादशी का। हालांकि सभी एकादशी व्रत हैं, सभी श्रेष्ठ हैं, लेकिन हर एकादशी व्रत का महत्व अलग-अलग होता है। दोस्तों, जैसा कि षटतिला एकादशी नाम में ही जिसका हम जिक्र कर रहे हैं तिल, इस एकादशी पर तिल का बहुत ही ज्यादा महत्व है। षटतिला एकादशी पर भी हम श्रीहरि भगवान विष्णु की पूजा आराधना करते हैं। इस दिन तिल का विशेष महत्व है और ऐसा माना जाता है कि इस दिन तिल का 6 तरीके से दोस्तों उपयोग और प्रयोग करना चाहिए, जिससे आपके जीवन के समस्त पापों का नाश होता है। आपकी जो भी मनवांछित इच्छा हो वो श्रीहरि की कृपा से जरूर पूर्ण होती है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दूं कि साल 2021 की जो षटतिला एकादशी है वो व्रत हमें गृहस्थ लोगों को किस दिन करना चाहिए। 7 फरवरी को व्रत हम रखेंगे। पारण का समय भी आगे मैं बताऊंगी, शुभ मुहूर्त उसके पहले बता दूं कि शुभ मुहूर्त क्या होगा षटतिला एकादशी का। तो दोस्तों, सबसे पहले एकादशी तिथि कब प्रारंभ हो रही है ये जान लीजिए। एकादशी तिथि 7 फरवरी को प्रारंभ हो रही है सुबह छह बजकर छब्बीस मिनट पर। एकादशी तिथि समाप्त हो जाएगी 8 फरवरी को सुबह चार बजकर सैंतालीस मिनट पर। अब जो हम गृहस्थ लोग व्रत करेंगे वो 7 तारीख को करेंगे, लेकिन वैष्णव जनों की जो एकादशी होगी वो होगी 8 फरवरी को। एकादशी का जो पारण समय होगा वो मैं आपको बता दूं। पारण का जो समय होता है हरिवासर के बाद का समय होता है, वो होगा 8 फरवरी को एक बजकर बयालीस मिनट दोपहर के। ध्यान से आप नोट कर लीजिए, एक बजकर बयालीस मिनट से तीन बजकर चौवन मिनट संध्या का। तो ये समय है। हरिवासर समाप्त होने के बाद का जो समय है वो दस बजकर पच्चीस मिनट सुबह का समय है और पारण हमेशा द्वादशी तिथि में हम करते हैं।
दोस्तों, अब षटतिला एकादशी की जो पूजा विधि है वो मैं आपको बता दूं। जैसा मैंने बताया कि इस दिन हम भगवान श्रीहरि, भगवान विष्णु की पूजा आराधना करेंगे। तो सुबह उठकर प्रातःकाल हम भगवान के सामने व्रत का संकल्प लेंगे। देखिए, दशमी तिथि से ही हम सभी जानते हैं एकादशी व्रत प्रारंभ हो जाता है और ये ऐसा माना जाता है कि दशमी तिथि को भी आपको रात्रि भोजन नहीं करना चाहिए। अन्न का एक दाना भी, अंश भी एकादशी तिथि में शरीर में नहीं होना चाहिए। तो ऐसे में आप ये नियम हमेशा फॉलो करेंगे। अब सुबह उठकर आप सबसे पहले स्नान आदि करके भगवान का ध्यान करके व्रत का संकल्प ले लेंगे। भगवान को इस दिन तिल से बनी हुई वस्तुओं को ही हमें अर्पित करना है। भगवान को हम इस दिन स्नान कराएं तो उनके स्नान में भी हम तिल मिलाएं। भगवान को इस दिन हम अर्पित करें अक्षत के रूप में तो तिल ही अर्पित करें। वैसे भी एकादशी तिथि में चावल का प्रयोग भगवान विष्णु के लिए वर्जित माना गया है, तो आप अक्षत का उपयोग भी तिल का करें। कलश स्थापना करते हैं आप, वहां पर भी तिल का प्रयोग करें। भगवान को जो भोग आप अर्पित करते हैं, तिल से बनी हुई कोई मिठाई का आप भोग भगवान को लगाएं। भगवान को फूलों में पीले फूल पसंद हैं तो पीले फूल आप उन्हें अर्पित करें। एकादशी तिथि में दोस्तों भगवान के मंत्रों का जितना ज्यादा से ज्यादा बार हो सकता है आप जप करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जप करें। इस दिन आप माता तुलसी की विशेष पूजा आराधना जरूर करें। भगवान को तुलसी दल जरूर अर्पित करें। इस पर एक संपूर्णता से मैंने वीडियो आपके साथ शेयर किया है कि किसी भी एकादशी के दिन भगवान श्री हरि को, भगवान विष्णु को तुलसी दलों की एक माला अर्पित करने से अपार पुण्य की प्राप्ति होती है, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। एकादशी तिथि में दोस्तों अनाज का सेवन नहीं करना होता है। वैसे तो एकादशी निर्जला व्रत होता है, लेकिन अगर किसी कारणवश आप नहीं कर पाते हैं तो आप फलाहार कर सकते हैं, चाय, जूस इत्यादि आप ले सकते हैं, लेकिन अन्न और नमक इस दिन नहीं लिया जाता है। द्वादशी तिथि में जब आप परायण करेंगे उसके बाद ही ग्रहण करेंगे। अब षटतिला एकादशी का जो विशेष महत्व है तिल को लेकर मैं बताऊं, इस दिन आपको क्या करना है। इस दिन आपको अपने लिए छह कार्य जरूर करने हैं। वो कार्य क्या-क्या है मैं बता दूं। इस दिन आप जब स्नान करेंगे उसके पहले तिल के उपटन से आप मालिश करेंगे। अगर उपटन आप नहीं तैयार कर सके तो तिल के तेल से आप मालिश करें। नहाने के जल में आप तिल जरूर डालकर स्नान करें। इस दिन आप जो भी सेवन करें खाने में, फलाहार आप ले रहे हैं, उसमें भी तिल का प्रयोग करें। भगवान को मैंने बताया ही कि तिल से बने हुए इस दिन मिठाई, लड्डू आप जरूर अर्पित करें। इस दिन आपको तिल का दान करना चाहिए। इस दिन जब आप सूर्यदेव को अर्घ दे रहे हैं उस अर्घ में भी आपको तिल का प्रयोग जरूर करना चाहिए। इस दिन आप जो आहुति देते हैं, हवन करते हैं, उसमें भी तिल का ही आपको आहुति देना है। इस दिन जो आप जल भी ग्रहण करेंगे उसमें तिल मिलाकर ही जल को ग्रहण करें। तो ये छह तरीके हैं दोस्तों, इस दिन तिल का आपको इन छह तरीकों से प्रयोग जरूर करना है सर्वोत्तम फलों की प्राप्ति के लिए। तो ये जानकारियां बहुत महत्वपूर्ण थी।
इस दिन आप श्रीहरि की षटतिला एकादशी की जो व्रत कथा है वो जरूर सुने, भगवान के विष्णु सहस्त्रनाम का जप करें, आप जितनी संख्या हो सके जप करें। रात्रि जागरण का बहुत महत्व होता है तो रात्रि जागरण करें, भगवान के भजन कीर्तन में रहें और द्वादशी तिथि में पारणा का समय बताया है मैंने, उस समय आप पारण करेंगे। तो इस विधि से दान आपको ये भी बता दिया मैंने, आपको तिल का करना है। ब्राह्मण को आप द्वादशी तिथि में जब आप पारण करते हैं उसके पहले ब्राह्मण को जरूर दान कर दें। तो दोस्तों, जैसा मैंने शुरू में भी बताया था कि इस एकादशी का नाम ही है षटतिला एकादशी, तो आपको तिल का इस दिन ज्यादा से ज्यादा प्रयोग करना है अपने लिए, भगवान के लिए जो दान आप कर रहे हैं उसके लिए भी। सुबह की पूजा जब सूर्य नारायण को अर्घ देने के साथ आप शुरू करेंगे तब से लेकर रात्रि काल तक आपको तिल का ही प्रयोग करना है, इस बात की आप जरूर ध्यान रखें। उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई ये संपूर्ण जानकारियां आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण और उपयोगी साबित हो। अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा। इसी तरह की जानकारियों के लिए दोस्तों अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी।